किसान भाइयों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel smart agriculture में। इस वीडियो में हम मध्य प्रदेश के मौसम के बारे में बात करेंगे। किसान भाइयों, इस समय पर प्रदेश के कई जिलों में अच्छी बरसात हो चुकी है, जिसकी वजह से उन जिलों में फसलों की बुआई भी शुरू हो चुकी है। लेकिन अभी भी प्रदेश के उत्तरी और पश्चिमी जिलों के कुछ क्षेत्रों में बरसात नहीं हुई है, जिसकी वजह से उन क्षेत्रों के किसान बारिश के लिए तरस रहे हैं। तो अब सवाल यह आता है कि प्रदेश के जिन जिलों में बारिश नहीं हुई है उन क्षेत्रों में बारिश कब से शुरू होगी और उन क्षेत्रों में फसलों की बुआई कब तक होने की संभावना है। तो किसान भाइयों, इस वीडियो में हम आगे विस्तार से मध्य प्रदेश के मौसम के बारे में बात करेंगे। हम एक एक जिलों के अनुसार मौसम की स्पेशल बात करेंगे कि प्रदेश के कौन से ज़िले में कब तक बारिश होने की संभावना है। तो मध्य प्रदेश के मौसम की पूरी जानकारी के लिए आप वीडियो को बिना स्किप के अंत तक जरूर देखिए। और आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो नीचे दिए गए लाल अक्षरों के सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कर दीजिए और उसके पास में जो घंटे का निशान आए हैं उसे भी ज़रूर दबा दीजिए, ताकि हम जैसे नया वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। किसान भाइयों, अब अगर मध्य प्रदेश के मौसम अपडेट के बारे में बात करें तो इस समय पर प्रदेश में मानसून की एंट्री हो चुकी है, लेकिन कुछ जिलों को छोड़कर पूरे प्रदेश में मानसून की बारिश भी हो चुकी है। अब अगर जिलों के अनुसार मौसम की स्पेशल बात करें तो प्रदेश के नीमच, मंदसौर, रतलाम, उज्जैन, आगरमालवा, शाजापुर इन जिलों में 24 जून तक अच्छी बारिश होने की संभावना है, लेकिन कुछ क्षेत्रों में 24 जून तक भी बारिश नहीं होगी, जिसके बाद उन क्षेत्रों में 27, 28, 29 और 30 जून के दौरान बारिश होने की पूरी संभावना है। इसके अलावा धार, झाबुआ, अलीराजपुर, बड़वानी, खरगोन, खंडवा, बुरहानपुर, हरदा, देवास, इंदौर इन जिलों में भी 27 जून से फिर से अच्छी बारिश होगी। हालांकि 27 जून से पहले भी बारिश होगी, लेकिन 27 और 28 जून से काफ़ी ज़ोरदार बारिश होगी। इसके अलावा भिंड, मुरैना, ग्वालियर, दतिया, श्योपुर, शिवपुरी, गुना, अशोकनगर, निवाड़ी, टीकमगढ़, छतरपुर इन जिलों के कुछ क्षेत्रों में फसलों की बुआई शुरू हो चुकी है, लेकिन कुछ क्षेत्रों में अभी बारिश नहीं हुई है। तो उन क्षेत्रों में 14 जून को अच्छी बरसात हो सकती है और अगर 24 जून को बरसात नहीं होती है तो इन क्षेत्रों में भी फिर से 28 जून को जोरदार बारिश होगी। इसके अलावा प्रदेश के जो पूर्वी जिले हैं पन्ना, सतना, रीवा, सीधी, सिंगरौली, उमरिया, शहडोल, अनूपपुर, डिंडोरी, मंडला, बालाघाट, सिवनी, जबलपुर, नरसिंहपुर, सागर, दमोह इन जिलों में हालांकि बरसात हो चुकी है, लेकिन इन जिलों में आने वाले 3 से 4 दिनों के दौरान भी जोरदार बारिश होने की संभावना है। और किसान भाइयों, मौसम विभाग की माने तो मध्य प्रदेश में 28 और 29 जून को मानसून सेट हो सकता है, जिसकी वजह से 28 और 29 जून को पूरे मध्य प्रदेश में जोरदार बारिश होने की संभावना है। तो मैं किसानों को यह कहना चाहूँगा कि घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आपके क्षेत्र में बारिश नहीं भी हुई है तो 28 जून तक बारिश हो जाएगी। तो किसान भाइयों, यह थी मध्य प्रदेश के मौसम की जानकारी। आप प्रदेश के कौन से ज़िले से बिलोंग करते हैं और अभी आपके ज़िले में मौसम की क्या स्थिति है, कमेंट करके अवश्य बताइए। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।